Sampoorna Kranti superfast express.
तो दोस्तों अगर हम आपसे पूछे जो पटना से दिल्ली का सफ़र आप कितने देर में सफ़र करिएगा, तो आप लोग कहेंगे ऑब्वियसली जो है 15 से 20 घंटे लग जाएंगे। लेकिन आज हम आपको जो है यही सफ़र पटना से दिल्ली का कराएंगे महज 12 घंटे में। आपको विश्वास नहीं हो रहा है ना? अरे अभी समय हो रहा है 6 बज रहे हैं और अपनी ट्रेन आपको तो पता चलिए गया होगा जो हम किस ट्रेन की बात कर रहे हैं। आम जनता की राजधानी कहे जाने वाली संपूर्ण क्रांति में, जिसका ट्रेन नंबर हुआ 12393, जो कि रोजाना पटना के राजेंद्र नगर टर्मिनल से नई दिल्ली के बीच चलती है। महज यहाँ से खुलने का समय है इसके 7:25 पे और नई दिल्ली पहुँचाने का समय है इसके सुबह के 7:55 पे। फिलहाल अभी 6:15 हो रहे हैं। महज ट्रेन आने में कुछ ही समय बचा हुआ है और भीड़ आप लोग पीछे देख ही सकते हैं जो कितनी ज़्यादा भीड़ है। फिलहाल हम लोग जनरल क्लास में ही यात्रा करेंगे। ये फिलहाल ट्रेन आती है तो मैं आपको अभी मिलता हूँ। वैसे ट्रेन आने में तो अभी लगता है कुछ समय बाकी है, तब तक अपना इंतज़ार कर रहे हैं। सभी लोग जैसे कर रहे हैं तो हम भी इंतज़ार कर रहे हैं। वैसे ट्रेन के बारे में आपको थोड़ा डिटेल बता दें, ये ट्रेन जो है पहली बार चलाई गई थी 17 फरवरी 2002 को, यानी 21 साल पहले। महज 1000 किलोमीटर का दूरी तय करती है 12 घंटे 10 मिनट में। अगर ट्रेन राइट टाइम चली तो, और नहीं थोड़ी बहुत लेट हो गई तो उसका गारंटी हम नहीं ले सकते हैं भैया। फिलहाल तो अभी देखते हैं ट्रेन कितने बजे आती है। फिलहाल यहाँ से खुलने के बाद ये पटना, पटना के बाद आरा, आरा के बाद एक ही बार पंडित दीनदयाल उपाध्याय, फिर मिर्जापुर, कानपुर और सीधे नई दिल्ली। अगर ट्रेन में सीट लेना है आपको तो यहाँ पे कम से कम 6 बजे से पहले आना पड़ेगा प्लेटफॉर्म पे, तो तभी ये सीट मिलेगा अभी जनरल क्लास में। नहीं अगर थोड़ा भी लेट करिएगा प्लेटफॉर्म पे पहले गाड़ी आ गई और आप लेट करिएगा आने में तो फिर सीट मिलने वाला नहीं है भैया। फिलहाल हम तो आ गए हैं, फिलहाल देखते हैं ट्रेन कब आती है अपनी। बाकी समय जो है 6:25 हो रहे हैं और हमने अभी ये थोड़ा खाने पीने का सामान लिया, एक चिप्स और बिस्किट, और ट्रेन का कोई अता पता ही नहीं है। बाकी देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे यात्री जो है उस तरफ भी चले गए हैं, क्योंकि शायद उनको जो है इस तरफ में सीट नहीं मिल पाए। थोड़ा पीछे हो जाइए आप लोग। WAP 7 Samastipur का लोकोमोटिव लगा हुआ है इसमें। बाकी अरे बाप रे, आज देखिए देखिए, मतलब ट्रेन रुका नहीं कि जान प्राण लगाने को है सब तैयार हो। देखिए भाई साहब, अरे भाई साहब, चलिए किसी तरह ढुका जाए, नहीं
वही में चढ़ के बाद में
चढ़ाना। अरे चढ़ गए चाचा। बाकी दोस्तों ट्रेन में तो ढुक गए लेकिन सीट नहीं मिला, कोई नहीं, किसी तरह अपना खड़ा होके सफ़र करेंगे आप। में अगर थोड़ा बल बुत्ता है, थोड़ा ताकत उगत है तो अपना मतलब ले सकते हैं सीट, लेकिन हम ठहरे कमज़ोर आदमी, काहे किसी से लड़ना झगड़ना, किसी तरह सफ़र कर लेंगे नई दिल्ली तक। फ़िलहाल अभी 6:45 हो रहे हैं और 7:25 पे ट्रेन अपनी जो है यहाँ से निकलेगी। फ़िलहाल अभी इधर इससे पहले निकलेगी तेजस राजधानी 7:10 पे। बाकी इधर आई है टाटा नगर दानापुर एक्सप्रेस और इसमें भी देखिए भीड़ कितनी ज़्यादा है, मतलब कसम कस है भीड़, सब लोग एकदम बताइए कोई सा भी ट्रेन में जो है खाली नहीं रहता है ट्रेन। बाकी दोस्तों हमको अपनी सीट मिल गई है बड़ी मुश्किल से। सबसे पहले आगे वाले कोच में थे क्योंकि आगे में 4 गो डब्बा है जनरल का, आगे में पूरा भीड़ भरल है। फिर हम आगे से निकल के थोड़ा 2-3 गो कोच में घूमे तो हमको जो है यहाँ पे एगो कोच खाली मिला, तो बैग लेके अपना आए हैं और यहाँ पे अपना एगो सीट ऊपर वाला ले ली है, आराम से बैठ के अब सफ़र काट सकते हैं। अब ऐसा नहीं करना है, मतलब आप लोग आते हैं तो कोनो कोच में ढुक गए तो उसी में ढुकले रहे, ऐसा नहीं करना है। एगो दूगो कोच देखना है, अगर खाली मिले तो आराम से आके बैठ जाना है। फिलहाल हम ढूंढे तो देखिए मिल गया ना हमको सीट। थोड़ा कहा कहीं करना पड़ा चचा से, थोड़ा चचा नहीं मान रहे थे <laughs> लेकिन फिर थोड़ा मान गया। और सब लोग को ऐसी तरह जाना है और हम लोग अभी दिल्ली का सफ़र करेंगे। बिलाल 7 बजने में 5 मिनट है और अभी भी 30 मिनट बाकी है ट्रेन को खुलने में यहाँ से, और गर्मी से तो हालत ख़राब की ख़राब ही है।
रहने दे, सुन सुन मेरी बात, कोई बात नहीं, बैठने दे, सामान इधर कर, एक लेडीज को बैठने दे, कोई बात नहीं, यहाँ नहीं तो कहीं तो बैठने।
बाकी दोस्तों नेट 7:25 पे अपनी ट्रेन जो है राजेंद्र नगर टर्मिनल से निकल रही है। अभी यहाँ पे भीड़ ही इतनी ज़्यादा है, मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ। बैग थोड़ा हटाइए था इसको बस। हाँ, नेट 7:25 पर अपनी ट्रेन जो है राजेंद्र नगर टर्मिनल से निकल रही है अभी। अब 2 किलोमीटर बाद जो है सीधा पटना जंक्शन आने वाला है। बाकी पहली बार ऐसा हो रहा है जो <clears throat> हमको ट्रेन में सीट मिली है, नहीं तो इससे पहले 2 बार और सफ़र किए थे इसी ट्रेन में, तो भुइयाँ में लेट के जाना पड़ा था।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
एक बार और इससे पहले एक बार और, अगर आप मेरी शॉर्ट वीडियो आपने देखी होगी तो। फिलहाल तो सीट मिल ही गई है। अब एक ही बार मैं पटना जंक्शन पे आपको मिलता हूँ। अभी तो भीड़ उतनी नहीं है, ठीक ही ठाक ही भीड़ है, नॉर्मल भीड़ है। हो सकता है तो पटना जंक्शन में भीड़ बढ़े, नहीं तो हो सकता है रक्षाबंधन को लेके जो भीड़ थोड़ी कम है इसमें। बाकी अभी हम लोग पहुंच चुके हैं पटना जंक्शन। बिल्कुल राइट टाइम ट्रेन खुली थी तो राइट टाइम यह पहुंची है 7:35 पे। और यहाँ पे 10 मिनट के वजह से स्टॉपेज है, पूरा गेट जो है दोनों तरफ जाम हो चुका है, भीड़ बढ़ चुकी है। मतलब जितना भीड़ होना चाहिए उतना तो नहीं हुआ है, क्योंकि इससे पहली बार ट्रैवल के मतलब फर्स्ट टाइम जब किए थे ना तो इससे तगड़ा भीड़ था। जहाँ हम खड़े हैं ना यहाँ पे भी पूरा 10-15 लोग खड़ा था, लेकिन किसी तरह हमको तो सीट मिल गई है। वैसे ट्रेन राइट टाइम खुली है, अभी देखते हैं राइट टाइम नई दिल्ली पहुँचती है, क्योंकि पहुँचती है क्यों।
अबे
पहुंचती है कि नहीं। चाचा आप हमको सीट नहीं दिए थे, लेकिन अभी देखिए 4 को बैठ गया कि नहीं, बताइए। <laughs> लेकिन वहाँ पे हम बोल रहे थे बैठने के लिए, क्या बैठने, ओ इन्हीं का सीट था। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, <laughs> लेकिन सीट मिल गया हमको यहाँ पे। <laughs> चलिए हाँ, बिल्कुल 7:45 पे अपनी ट्रेन जो है पटना जंक्शन से भी निकल रही है। गांव में सब लोग हल्ला क्यों उठा रहा है, तो बाप रे, तो 50,000 का महीना कमा रहा है ना। आप लोग तो आराम से घर में बैठ के दाल चावल खा रहे होंगे, और देखिए हमको सिर्फ बिस्किट पे रात गुजारना पड़ेगा। ऐसा ही थोड़ी ना जो है मेहनत अथी पैसा आता है। आप लोग खाली अब्बा उठाइए, जो 50,000 1 लाख का महीना, 1 रुपया आया नहीं अभी तक, खाली अब्बा पे अब्बा उठा रहे हैं सब लोग। खैर छोड़िए, अब्बा उठाने वाले ऐसे ही उठाएंगे, पर हमको इससे कोई दिक्कत नहीं है। बस बिस्किट खाते हैं और अपना सफ़र को जारी रखते हैं। फिलहाल अपनी ट्रेन तो राइट टाइम चली है, बाकी राइट टाइम पहुंचेगी कि नहीं वो हम गारंटी नहीं ले सकते हैं। अगर पहुंच जाए तो अच्छी बात है, और नहीं पहुंची तो कोई बातें नहीं है। बाकी हमारे साथ एक पैसेंजर ट्रैवल कर रहे हैं जो कि पहली बार संपूर्ण क्रांति में चढ़े हैं। क्या नाम हुआ भैया आपका?
MD Alam Hussain.
क्या
MD Alam Hussain.
तो क्या फीलिंग है आपका इस ट्रेन के बारे में, कुछ बताइए।
बहुत मजा आ रहा है, फीलिंग तो बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा है, सीट उट मिला ना आपको एकदम, कोई दिक्कत तो नहीं हुआ आपको?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं। बाकी अभी हम लोग पहुंच चुके हैं आरा जंक्शन। लगभग ट्रेन जो है 7 मिनट की देरी से अभी चल रही है, 7 मिनट की देरी से यहाँ पे पहुंची है। वैसे टाइम था पहुंचाने का 8:18 पे, पर ट्रेन पहुंची है 8:25 पे। 7 मिनट लेट हुए पर ज़्यादा लेट नहीं हुई। फिलहाल यहाँ पे मात्र 2 ही मिनट का स्टॉपेज है। अभी तक हम लोगों ने 51 किलोमीटर की दूरी तय कर ली है यहाँ तक। इसके बाद एक ही बार पंडित दीनदयाल उपाध्याय, अगर इस ट्रेन की फेयर की बात करें तो जिस अभी तो हम ट्रैवल कर रहे हैं जनरल क्लास में, तो जनरल क्लास का पड़ेगा आपको 295 रुपये, स्लीपर क्लास का पड़ेगा आपको 520 रुपये और थर्ड एसी का पड़ेगा आपको 1365 रुपये। जबकि थर्ड एसी अगर आप राजधानी में बुक करिएगा, किसी और ट्रेन में अगर आप बुक करिएगा तो वही आपको पड़ जाएगा 1565 रुपये। लेकिन इसका जो है बहुत कम किराया है, इसीलिए इसको जो है आम जनता की राजधानी बोलते हैं। और सेकंड एसी का पड़ जाएगा 1940 और फर्स्ट एसी का आपको पड़ेगा 3275 रुपये। कैसे है भैया? सादा 80 का है, वेज है ना? दीजिए तो। हाँ एक मिनट।
बाकी दोस्तों यहाँ पे हमने लिया है इस ट्रेन का एक वेज बिरयानी। खाने में तो एकदम अच्छा है और रेट भी ज़्यादा महंगा नहीं लिया गया है। जितना रेट है 80 रुपये का 80 रुपये लिया गया है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लिया गया। नहीं तो बाकी ट्रेन में क्या होता है जो 80 को 120 130 में बेचते हैं। और बिरयानी तो एकदम अच्छा है, एकदम फर्स्ट क्लास। यहाँ पे चचा भी लिए हैं बिरयानी। कैसा है चचा बताइए तो थोड़ा। अच्छा है ना, बढ़िया है, ठीक है। चचा को भी जो है बढ़िया लगा बिरयानी। फिलहाल चचा भी खा रहे हैं और हम भी खा रहे हैं।
आओ समोसा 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 बेटे।
तो दोस्तों अभी हम लोग पहुंच चुके हैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय। टाइम जो हो रहा है अभी 10:20, मतलब 21 हो गए हैं। मतलब ट्रेन जो है एकदम राइट टाइम यहाँ पे पहुंची है। राइट टाइम मतलब बिफोर ही पहुंच गई थी, 2-3 मिनट पहले ही। खाना जो हमने खाया, खाना तो एक नंबर था, मतलब 10 में से 8 नंबर देंगे हम भैया, मतलब खाना तो एकदम बढ़िया था। फिलहाल यहाँ पे ट्रेन जो है 10 मिनट रुकने वाली है। बाकी अगर बात करें पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन की, जंक्शन पॉइंट इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ से एक लाइन आ रही है सासाराम की तरफ से और एक लाइन जिधर से हम लोग आ रहे हैं बोले तो बक्सर की तरफ से, और एक लाइन यहाँ से निकलती है सीधा मिर्जापुर होते हुए प्रयागराज, और एक लाइन सीधा जाती है वाराणसी। इसीलिए जो है इसको जंक्शन पॉइंट बोलते हैं। टोटल यहाँ पे 8 प्लेटफॉर्म है और 23 रेलवे ट्रैक है। और वैसे पहले इसका नाम मुगल सराय था, और वैसे मुगल सराय जो है मतलब भारत का सबसे बड़ा यहाँ पे रेलवे यार्ड है। फिलहाल थोड़ा देह हाथ थोड़ा वो हो गया है बैठल बैठल, अभी थोड़ा सोच कर लेते हैं देह हाथ को। बाकी सामने निकल रही है अपनी तेजस राजधानी, वो भी एकदम राइट टाइम ही पहुंची थी मुगल पंडित दीनदयाल उपाध्याय, और अपनी ट्रेन भी यहाँ पे पहुंची है। वो हाँ आपका नहीं ले रहे हैं, आपका नहीं ले रहे हैं हम। और पता नहीं कुछ लोगों को दिक्कत काहे होता है वीडियो में, कन्या वीडियो बना लेते हैं तो पता नहीं क्या तकलीफ हो जाती है उनका। हम वीडियो बना भी नहीं रहे थे, हम तो ट्रेन का बना रहे थे, लेकिन फिर भी उनको तकलीफ हो रही थी, पर छोड़िए। बाकी दोस्तों अपनी ट्रेन जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय से निकल चुकी है बिल्कुल ऑन टाइम।
अरे हम यहाँ पर बैठे हुए तो चढ़ा हो ना उधर जी।
और
तो कहा के लिए जिद का
बैठा है भाई, तई गड़िया पकड़े तो मौसम काहे परेशान है? हैं? बैठा तो मालूम पता रजिस्ट्री करा लिया, बैठा है तो हैं?
आज हम रजिस्ट्री नहीं कर रहे भैया आपको।
हाँ तब
अरे खाना वाना खाएंगे बैठे।
गाड़ी खुलता तो खाना खा लेगा।
अरे हम।
हम आ चुके हैं संपूर्ण क्रांति के बाथरूम के और जनरल कंपार्टमेंट के बाथरूम में। सामने मिरर देख रहे हैं, सामने मिरर है अपना, इधर बेसिन एकदम पूरा क्लीन ही है पूरा, मतलब बाथरूम जो है एकदम साफ सुथरा है संपूर्ण क्रांति का, मतलब जैसा होना चाहिए ना वैसा एकदम क्लियर है। आईना भी एकदम पूरा साफ है, एकदम फोटो वोटो झिकाई है एकदम मस्त। फिलहाल ये पहली बार देख रहे हैं कि संपूर्ण क्रांति के बाथरूम में लोग ट्रैवल नहीं कर रहे, नहीं तो संपूर्ण क्रांति के बाथरूम में भी लोग ढुक जाते हैं एकदम, लेकिन अभी ढुक्कल उक्कल नहीं है, एकदम बाथरूम तो साफ है। अभी थोड़ा सूसू कर लेते हैं, क्या बुझ रहे हैं।
बाकी दोस्तों टॉयलेट करने के बाद फ्लश ज़रूर करा करिए, क्योंकि काफ़ी लोग जो है भूल जाते हैं, फ्लश नहीं करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना है, इसको एक बार दबा देना है, ऑटोमेटिक फ्लश हो जाएगा। समझ रहे हैं ना, थोड़ा समझिए।
आ गया मिर्जापुर।
तो दोस्तों अभी समय हो रहा है 11:35 और अपनी ट्रेन पहुंच चुकी है यहाँ पे मिर्ज़ापुर में। ट्रेन जो है 10 मिनट की देरी से अभी पहुंची है और अभी तक हम लोगों ने 277 किलोमीटर की दूरी तय कर ली है। वैसे ये वही मिर्ज़ापुर है जो आपने वेब सीरीज़ देखी होगी मिर्ज़ापुर, जिसमें मुन्ना भैया और कालीन भैया का अहम रोल रहता है और गुड्डू पंडित जो रहते हैं हमारे, उनका ये वही मिर्ज़ापुर है। इसके बाद हम लोग कानपुर होते हुए एक ही बार कल सुबह नई दिल्ली पहुंच जाएंगे। फिलहाल ट्रेन अभी 10 ही मिनट लेट हुई है, लेकिन ज़्यादा तो लेट हुई नहीं है, लेकिन आगे देखते हैं जो कितनी लेट ट्रेन होती है। बाकी अभी हम लोग पहुंच चुके हैं कानपुर सेंट्रल। सुबह के करीब 3 बजे अपनी ट्रेन जो है 2:55 पे यहाँ पे पहुंची है। मतलब ट्रेन जो है ऑलमोस्ट आधे घंटे लेट हो गई है और इतनी तगड़ी नींद आ रही थी कि भाई अभी क्या बताएं हमको। गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक और नई सुबह में। फिलहाल अभी हम लोग जो है कुछ ही क्षण में जो है गाजियाबाद पहुंच जाएंगे। ट्रेन अपनी जो है 20 मिनट बिफोर चल रही है। फिलहाल अपनी ट्रेन जो है अभी भी लगभग जो है 37-36 किलोमीटर बची हुई है नई दिल्ली की। लगता है ट्रेन जो है बिफोर ही पहुंच जाएगी अपनी। वैसे अगर कोच कंपोजिशन की बात करें तो सबसे आगे में 3 गो जनरल कोच है, उसके बाद 6 गो स्लीपर कोच है, उसके बाद 6 गो थर्ड एसी है, 2 गो सेकेंड एसी और 1 गो फर्स्ट एसी है। फेयर तो हमने आपको बता ही दिया था जो कितना कितना सब ट्रेन में लगता है। फिलहाल अभी गाजियाबाद क्रॉस कर रहा है, मैं आपको गाजियाबाद लोकेशन स्टेशन दिखाता हूँ अभी।
बाकी ये जो सामने ट्रेन देख रहे हैं हावड़ा कालका नेताजी एक्सप्रेस जा रही है। अपनी ट्रेन जो है टाइम से बहुत बिफोर चल रही है, इसीलिए किसी तरह तो टाइम मैनेज करना पड़ेगा ना, तो इसीलिए ट्रेन को स्लो कर दिया गया है। और जिन लोगों के पास टिकट उकट नहीं रहता है वो अपना एकदम ट्रेन स्लो होता है तो गाजियाबाद, इधर तिलक ब्रिज, प्रगति मैदान, शिवाजी ब्रिज में उतर जाते हैं, ट्रेन एकदम स्लो हो जाती है। तो फिलहाल ट्रेन का सिग्नल ग्रीन हो चुका है, ट्रेन यहाँ से एकदम रपेट के निकलेगी अब। बाकी इधर ट्रेन आई है नई दिल्ली देहरादून जनशताब्दी एक्सप्रेस। हम लोगों ने अभी गाजियाबाद को स्किप कर दिया है और हमारे नए फैमिली मेंबर जुड़ चुके हैं, यूट्यूब के नए नए सब्सक्राइबर बने हैं। एक ये भाई हैं और एक इधर ये भाई हैं अपने, ये भी दिल्ली जा रहे हैं और हम भी तो दिल्ली ही जा रहे हैं। फिलहाल आप लोग बने रहिए इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो भैया सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। फिलहाल अभी दिल्ली रेलवे स्टेशन में मिलते हैं, ट्रेन एकदम फुल स्पीड में निकल रही है यहाँ से अभी। बाकी चाय जो है ना एक नंबर है, एकदम लेमन टी है, एकदम बढ़िया चाय है, मतलब पीने के बाद आपका मिजाज बन जाएगा सही में। सामने हमारी ट्रेन गुजर रही है संबलपुर जम्मू तवी एक्सप्रेस, जो कि जम्मू तवी से संबलपुर जा रही है। बाकी अभी आपने जो ट्रेन देखी राजधानी तेजस, वो इसके पीछे हो गई थी ट्रेन, लेकिन अभी उसको ओवरटेक करके आगे निकल गई है। पता नहीं किस कारण से पीछे हो गई थी, लेकिन उस ट्रेन को पहले निकाला गया है और अपनी ट्रेन जो है अब जो है इसके पीछे पीछे निकलेगी। फिलहाल अभी यहाँ पे एक वहाँ पे अंकल थे, वो बोल रहे थे जो फ़ोन थोड़ा अंदर कर लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पे चोर उचक्के बहुत रहते हैं, फ़ोन थोड़ा सा भी बाहर रहेगा तो खींच लिया जाएगा। फिलहाल हम तो सेफ्टी से जा रहे हैं, लेकिन आप भी खिड़की पे या कहीं गेट पे बैठेंगे तो फ़ोन उन अंदर करके रखिएगा, ठीक है ना। और दोस्तों पुरानी दिल्ली के लिए जो लाइन है यहीं से चेंज हो जाती है साहिबाबाद से, ये सीधा लाइन निकल जाएगी एक ही बार पुरानी दिल्ली, और अपनी ट्रेन इधर चंदन नगर और आनंद विहार, प्रगति मैदान, शिवाजी ब्रिज होते हुए एक ही बार नई दिल्ली।
अपनी ट्रेन जो है एकदम शिवाजी ब्रिज में स्लोली स्लोली जो है चल रही है और हम भी इसके साथ चल रहे हैं। फिलहाल ट्रेन खुल गई है, चलो सिग्नल हो गया। और काफ़ी लोग यहाँ पे भी जो है अपना उतर गए थे, पता नहीं किस वजह से। तो उम्मीद की घड़ी ख़त्म हो चुकी है। अब हम लोग जो है नई दिल्ली पहुँचने ही वाले हैं। नेट जो है 8 बजे ट्रेन पहुंची है, बाकी ट्रेन का टाइम था पहुंचाने का 7:55 पे। ट्रेन जो है 5 मिनट लेट हो गई थी। ट्रेन तो वैसे बिफोर ही चल रही थी एकदम 20 मिनट 25 मिनट से, लेकिन अभी यहाँ पे जो है 5 मिनट की देरी से पहुँची है। पर कोई नहीं, लगभग हमने 1001 किलोमीटर की दूरी तय करी, लगभग यही 12 घंटे 12.5 घंटे हमको लग गए थे। हम तो बोले थे आपको 12 घंटे में, लेकिन अब ट्रेन लेट हो गई तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। फिलहाल अभी यहाँ उतर जाते हैं हम लोग। बस प्लेटफॉर्म नंबर 16 पे अपनी ट्रेन जो है लग रही है। अरे वाह! तो दोस्तों हम लोग उतर चुके हैं नई दिल्ली, welcome to नई दिल्ली में। और मतलब आपको बोल रहे हैं welcome to नई दिल्ली। इस ट्रेन से हम लोग की यात्रा तो पटना से नई दिल्ली तक की यहीं तक की थी। लगभग हमने 1001 किलोमीटर की दूरी तय करी 12.5 घंटे में। वैसे ट्रेन तो एकदम बिफोर चल रही थी जैसा हमने आपको बताया, लेकिन वहाँ आते आते ट्रेन काफ़ी लेट हो गई थी। तो आज तक मतलब आज के वीडियो में बस ये जर्नी हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए ट्रेन जर्नी में। फ़िलहाल आज रक्षाबंधन है तो आपको ढेर सारी रक्षाबंधन की शुभकामनाएं। फिलहाल यहाँ से हम निकलते हैं और नीचे अपनी ट्रेन लगी हुई है, निकल गए हैं। और मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और फॉलो नहीं किए हैं तो फॉलो भी कर लीजिएगा भैया, ठीक है ना। फिलहाल मैं मिलता हूँ आपसे एक और अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। बाकी दोस्तों हमने एक स्टोरी पोस्ट किया था शाम को, जो अगर कोई दिल्ली से है तो दिल्ली में आना ज़रूर मिलने। तो हमारे साथ देखिए हमारे सब्सक्राइबर भाई आए हैं, हर्ष भाई। मतलब सोचा भी नहीं था हमने जो कोई आएगा, मतलब स्टोरी तो पोस्ट कर दिया था, लेकिन हर्ष भाई लगभग कहाँ से आए आप? समयपुर बादली से खास हमसे मिलने के लिए आए हैं, बताइए। मतलब ये सब तो यही प्यार है ना आप सब लोगों का, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। फिलहाल भाई से मिले हैं, बहुत अच्छा लगा। अभी यहाँ से मैं निकल जाऊँगा जम्मू तवी के लिए, क्योंकि रात में हम लोग की ट्रेन है।